खैर आगे बढ़ते हैं साथियों और एग्जाम के पैटर्न को समझते हैं। एग्जाम का पैटर्न क्या है? देखो एग्जाम के पैटर्न तो सबसे पहले यह समझ लो कि एग्जाम होगी ऑनलाइन। क्या होगी? Exam computer based online exam होती है। और सबसे बड़ी बात, नेट और जेआरएफ में क्या अंतर होता है आगे मैं आपको समझाने वाला हूं। ठीक है, ऑनलाइन एग्जाम होती है, आपके दो पेपर लगते हैं प्यारे साथियों। एक होता है सामान्य पेपर जिसको कहते हैं पेपर वन। सामान्य पेपर पेपर वन में क्या होता है मैं आपको बतला देता हूं। देखो सामान्य पेपर पेपर वन में दस यूनिट होते हैं जो सभी सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए समान होते हैं। अब दस यूनिट क्या होते हैं, जैसे एक, एक यूनिट मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, डीआई हो गया, कॉम्प्रिहेंशन हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया, लॉजिकल रीजनिंग हो गया, मतलब इस तरीके से दस यूनिट्स में यहां पर बटे हुए हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा साथियों कि पेपर वन में पचास क्वेश्चन आते हैं। कितने नंबर के? सौ नंबर के। ये जो पचास क्वेश्चन है साथियों, प्रत्येक यूनिट में से पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जी हां साथियों, प्रत्येक यूनिट में से आपको पांच क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तब दस यूनिट में से पांच पांच मिलाकर पचास क्वेश्चन होते हैं। सेकंड जो पेपर लगता है, जिस सब्जेक्ट से आपने पीजी किया है, ध्यान रहे जिस सब्जेक्ट से आपने पीजी किया है ये उस सब्जेक्ट का मेन पेपर होने वाला है। इसमें प्यारे साथियों आप लोगों को सौ क्वेश्चन आते हैं दो सौ अंक के। ये भी दस यूनिटों में बटा हुआ है, यानी कि आपका संपूर्ण आपका जो सब्जेक्ट है वो इसमें आपसे पूछा जाएगा। एक महत्वपूर्ण बात कि ये एग्जाम साथियों तीन घंटे की होती है। अब आपके मन में कई सवाल इस समय उमड़ और घुमड़ रहे होंगे, आपके मन में सवाल घुमड़ रहे होंगे, क्या ये एग्जाम एक ही दिन लगेगी? आ रहा है मन में सवाल? कमेंट करके बताइए अगर मन में सवाल आ रहा है तो। जी हां, ये एग्जाम आपकी एक ही दिन में लगेगी। एक बार आप सीट पर जाके बैठोगे और आप एग्जाम दे दोगे। यानी कि प्यारे साथियों दो खंडों में बटा रहेगा आपका नेट का पेपर, पोर्शन वन और पोर्शन टू। ठीक है, ऑनलाइन एग्जाम लगेगी और यहां पर आप साथियों एग्जाम दे पाओगे। अब मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं साथियों, एक तो मैं जिक्र कर रहा हूं आपसे नेट का और एक जिक्र कर रहा हूं मैं आपको जेआरएफ का। आपके मन में एक ख्याल आ रहा होगा कि सर ये नेट क्या है और जेआरएफ क्या है, क्या दोनों की अलग अलग एग्जाम लगती है? बिगिनर स्टूडेंट के मन में ख्याल आ रहा होगा।
क्या दोनों की अलग अलग एग्जाम लगती है? जी नहीं, इन दोनों की एक ही एग्जाम लगती है। इन दोनों की एक ही एग्जाम लगती है। जो हम ये एग्जाम दे रहे हैं ना, वो इन दोनों के एग्जाम लगेगी। अब आप सोचोगे गुरुदेव कि कैसे लगेगी एक एग्जाम, भाई क्या बात हो गई। देखो बात ऐसा है, एक क्राइटेरिया फिक्स कर रखा है। यहां देखो, यहां से ऊपर किसी के नंबर आएंगे तो उसको एक अलग से सर्टिफिकेट दिया जाएगा, उसको कहते हैं कि जेआरएफ यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप, राइट। यहां से थोड़ा नीचे नंबर आएंगे उनको कहेंगे साथियों एनईटी यानी नेट, वो नेट का सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। और जिन लोगों के ज्यादा नंबर आते हैं उनको अलग से जेआरएफ का सर्टिफिकेट दिया जाता है। अब आप सोचोगे सर जेआरएफ और नेट में अंतर क्या हुआ फिर? देखो समझो, देखो क्या है भाई, नेट का तो मिलेगा ही मिलेगा आपको सर्टिफिकेट। नेट से क्या है कि आप किसी भी कॉलेज में, पूरे भारतवर्ष में किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एलिजिबल हो जाओगे, राइट। ये नेट हो गया। जेआरएफ का फायदा क्या है साथियों आपको? हाँ, नेट का फायदा एक और ये है कि आप कहीं भी पीएचडी करने जाओगे किसी भी विश्वविद्यालय में, तो अधिकतर विश्वविद्यालय ऐसी है जो आपका एंट्रेंस एग्जाम नहीं लगेगी, आपको डायरेक्ट दाखिला दे देते हैं पीएचडी में। अब जेआरएफ से क्या ऐसा मतलब तीर चल जाएगा? जेआरएफ का इतना क्रेज क्यों है भाई साहब? जेआरएफ का क्रेज इसलिए इसलिए है क्योंकि जो व्यक्ति जेआरएफ पास करेगा उसको लगभग एक लमसम अमाउंट बता रहा हूं, पीएचडी करते हुए पर मंथ चालीस हजार रुपए मिलेंगे। इनमें मैंने आपको एचआरए भी जोड़ दिया है, आपकी कंटीजेंसी भी जोड़ दी है, तब मिलाकर ये चालीस हजार रुपए लमसम आपको पैसे मिलेंगे पर मंथ पांच साल तक। और सुनने में आ रहा है कि आपकी फेलोशिप फिर से बढ़ने जा रही है। तो चालीस हजार रुपए यार सिर्फ दो थोड़े से नंबर ज्यादा लाने से आपको पर मंथ चालीस हजार मिलने लग जाएंगे। तो आप आंकड़ा लगा लो, जोड़ के बताओ पांच साल में कितने मिल जाएंगे। लगाओ आंकड़ा, कमेंट्स में बताओ मुझे कि ये है साथियों जेआरएफ करने का फायदा। और एक अलग ही चौड़ में आ जाओगे आप जेआरएफ करके, अरे बिल्कुल मौज हो जाएगी यूनिवर्सिटी में, आपकी अलग ही रुआब रहेगा, पैसे भी मिलेंगे और इज्जत भी, दोनों चीजें आपको जेआरएफ करने से मिल जाएंगी। तो अब एग्जाम का पैटर्न आपने समझ लिया है। चलिए भाई साहब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे ये एग्जाम जो लगेगी इसका मीडियम क्या है। देखो भाई साहब, ये एग्जाम हिंदी और इंग्लिश में लगेगी, केवल केवल ये एग्जाम हिंदी इंग्लिश में लगेगी, तो रीजनल लैंग्वेजों में ये एग्जाम नहीं होती है।
राइट। अगर आप सोच रहे होंगे कि यार हमारी रीजनल लैंग्वेज में एग्जाम लग जाए, जैसे गुजराती में लग जाए, पंजाबी में लग जाए, तो ऐसा नहीं है। ये केवल हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम ली जाती है, राइट। तो अब आप कोई भी मीडियम भर देना, आप वहां पर चाहो तो स्विच कर लो अंग्रेजी में और चाहो तो उसको स्विच आप हिंदी में कर सकते हो, जो ऑनलाइन एग्जाम देते समय आप कर पाओगे। चलिए आप
हमारे Subscription के साथ जुड़ जाइए। और अभी साथियों एक ऑफर भी आप लोगों के समय मिला हुआ है, 18 तारीख से लेकर 22 तारीख तक, यानी 18 जुलाई से लेकर, यानी कल से, यानी 18 जुलाई से लेकर 22 जुलाई तक यहां पर साथियों 20% का ऑफर देखने को आपको मिलेगा। रेफरल कोड में आपको LOKESH11 लगाना होगा, उससे साथियों आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। हमारे यहां पर सभी प्रकार की सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, डिटेल में आइए सब चीजों को समझा देता हूं। साथियों ये मैं हूं, ये मेरी प्रोफाइल है, मेरा नाम डॉक्टर लोकेश कुमार मीणा है। अनअकैडमी पे एक वेरीफाइड Educator हूं और विगत कई वर्षों पर वर्षों से मैं आप सभी की सेवा में यहां पर हाजिर हूं। यहां पर एक टॉप Educator हूं साथियों, इस चीज का ख्याल रखना। और साथियों अगर आप हमसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं, टेलीग्राम चैनल से आप अपना संपर्क साध सकते हैं। जिस फ्री क्लास की मैं बात कर रहा था वो फ्री क्लास की सूचना आपके सामने है। अनअकैडमी ऐप पर डेली पेपर वन 10 बजे से मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं। रोज 10 बजे पेपर वन की क्लास आपके लिए यहां पर होती है। क्लास को अनलॉक करने के लिए LOKESH11 एक कोड लगा लेना, उससे सारी क्लासेज आपकी अनलॉक हो जाएंगी। ये काम आप जरूर से कर लेना। तो पेपर वन और पेपर टू दोनों कंप्लीट करने के लिए अब 10% के स्थान पर 20% का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। LOKESH11 रेफरल कोड आपको लगाना है। तो ये ऐप है हमारा, इसको डाउनलोड करो और फटाफट से इस प्रोसेस के साथ आगे बढ़ो। और साथियों मुझे यहां पर फॉलो करो, फ्री वाली क्लास यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगी। ये सारे सब्जेक्ट हैं जिनके हमारे नए बैच स्टार्ट हो गए हैं दिसंबर 2022 और जून 2023 के साथियों नए बैच स्टार्ट यहां पर हो चुके हैं। ये सारे सब्जेक्ट हैं जिनके साथियों यहां पर बैच स्टार्ट हो गए। तो पेपर वन और पेपर टू के लिए LOKESH11 कोड का प्रयोग आपको करना है। 10% के स्थान पर 20% का एक भौकाल ऑफर आपके सामने देखने को मिलेगा। हमारे यहां पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के Subscription देखने को मिलेंगे। आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं प्लस और आइकॉनिक Subscription की कि क्या है प्लस का। ये आपके सामने प्लस की फीस दिख रही है जिसमें बड़े बड़े ऑफर लिख रखा है 20% ऑफर केवल 18 टू 22 जुलाई तक। ये बड़े बड़े शब्दों में आपको यहां पर लिखा हुआ दिख रहा होगा। देखो मेरा सबसे फेवरेट अगर कोई है तो ये 12 मंथ का Subscription. अगर आपने एमए कर लिया है, तो आप 12 मंथ के लिए जुड़ जाइए। अगर आप एमए कर रहे हैं, आपने अभी अभी एडमिशन लिया है, तो आप मैं कहूंगा कि 24 मंथ का आप Subscription ज्वाइन कीजिए। 12 महीने के Subscription के अनुसार हम इस चीज को समझ लेते हैं, क्या-क्या चीजें प्रोवाइड करवाते हैं, ये चीज भी समझ लेते हैं। हम प्लस कोर्स में क्या करवाते हैं, एक तो आपका जो सामान्य पेपर होता है यानी फर्स्ट पेपर, उसको कंप्लीट करवाते हैं। आपका सब्जेक्ट का जो पेपर होता है सेकंड पेपर, उसको कंप्लीट करवाते हैं। फुल कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं, पूरे एमसीक्यूज करवाते हैं, पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करवाते हैं, पूरी टेस्ट सीरीज लेते हैं, लाइव क्लास होती है सारी, आगे पीछे की सभी क्लासेज को देख पाओगे, वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो, क्लास डाउनलोड कर सकते हो, ऐसी तमाम फैसिलिटीज आपको मिलती है, पीडीएफ्स वगैरह सब यहां पर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर 12 महीने की फीस आपको वर्तमान में 15,950 लगती है। अगर डिस्काउंट नहीं होता है तो 15,950 आपकी दोनों पेपर की फीस लगती है। लेकिन 18 से लेकर 22 जुलाई तक ऑफर आया हुआ है, इसलिए साथियों एक रेफरल कोड हमको लगाना पड़ेगा और वो है हेड ए रेफरल कोड में LOKESH11 कोड लगाकर अप्लाई पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे जादू हो जाएगा और 20% का इंस्टेंट उसी समय डिस्काउंट मिल जाएगा और जो 15,950 फीस है वो घटकर साथियों 12,970 में हो जाएगी। 20% का डिस्काउंट अनअकैडमी पर बहुत कम आता है, मतलब बहुत समय बाद आता है। तो ये ऑफर बहुत विरले ऑफर है। अगर आपने इस ऑफर का लाभ नहीं उठाया तो ये लगा लीजिएगा बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। 12,760 आपको फीस से होगी। इसी प्रकार के आप किसी भी मंथ का Subscription ज्वाइन कर सकते हैं। आगे भी जादू देखिए, आगे साथियों ये रिडीम करने का ऑप्शन मिलेगा तो 12,700 की जगह लगभग 12,000 यानी अप टू 10% का डिस्काउंट और मिल जाएगा। और उसके बाद में debit card, EMI, UPI, wallet, payment, net banking, जो आपका मर्जी हो उस तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। इसलिए साथियों आपको फटाफट से जुड़ जाना है। अब ये है हमारा आइकॉनिक Subscription. आइकॉनिक है तो थोड़ा सा साथियों फीस भी इंक्रीज लग रही होगी। यहां पर आप 12 महीना, 6 महीना, 24 महीना की कोई भी फीस ज्वाइन कर सकते हैं। रेफरल कोड में वही LOKESH11 आपको लगाना है। अब आइकॉनिक में क्या खास है? आइकॉनिक में खास है साथियों पर्सनल कोच, एक पर्सनल कोच और कई एडिशनल चीजें यहां पर प्लस के अलावा देखने को मिलती हैं। तो मैं कहूंगा ये मेंटोरशिप का काम करता है आइकॉनिक, तो आप आइकॉनिक की तरफ भी जा सकते हैं। तो साथियों उम्मीद है मैंने जो जो चीजें आपको समझाई हैं वो जो चीज आपको समझ लग गई होंगी। आप जाइए, सुबह 10 बजे मेरी फ्री वाली क्लास होती है उसको देखिए और अनअकैडमी प्लस क्लासेज को फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।